दोस्तों आज मैं आपको इस एपिसोड में बताऊंगा कि iPhone 7 जो कि अभी 25,000 रुपए के आसपास दोस्तों इंडिया में जो हमारी ई कॉमर्स की वेबसाइट फ्लिपकार्ट और अमेजन है उसमें मिल रहा है। लेकिन दोस्तों इसको खरीदने से पहले कुछ बातें जान लेना ज़रूरी है, क्योंकि एप्पल का फ़ोन सस्ते में मिलना सबको लुभावना लगता है, लेकिन इस समय क्या इसको खरीदना चाहिए नहीं खरीदना चाहिए दोस्तों ये जानना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि इसमें क्या फीचर्स हैं जो कि आपके जो आने वाले जो ऐप्स हैं, आपकी जो आने वाली ज़रूरतें हैं उनको ये पूरा कर पाएगा नहीं कर पाएगा। दोस्तों ये हम आपको इस एपिसोड में, इस वीडियो में बताएंगे, जिससे आप सही डिसीजन ले सकें कि iPhone 7 आप खरीदें इस समय या ना खरीदें। जी हाँ दोस्तों, एप्पल का जो iPhone 7 है लगभग 3 साल पहले लॉन्च हुआ था, लेकिन दोस्तों इस स्मार्टफोन में ऐसा क्या है जो दोस्तों अभी खरीदने लायक है। इसकी कीमत काफ़ी कम हो चुकी है, जब ये लॉन्च हुआ था काफ़ी ज़्यादा कीमतें इसकी हुआ करती थी। दोस्तों हमारे देश में सस्ते आईफोन हमेशा से पॉपुलर रहे हों, चाहे वो सेकेंड हैंड हो दोस्तों या फिर बहुत पहले लॉन्च हो करके जब पुराने हो जाते हैं तब सस्ते हो जाते हैं तब की आईफोन हो। दोस्तों पिछले अगर कुछ सालों की बात करें तो इसमें आईफोन 5s और आईफोन 5 या आईफोन 6 सीरीज़ के जो फ़ोन्स थे उनकी बिक्री काफ़ी ज़्यादा हो रही थी, और लेटेस्ट जनरेशन के आईफोन यानी इस समय जो आईफोन 11 चल रहा है दोस्तों वो बाज़ार में काफ़ी महंगा है। तो दोस्तों ऐसे समय में iPhone 7 का जो बेस वेरिएंट है वो 27,000 रुपये के आसपास कीमत में मिल रहा है, लेकिन बहुत सारे इसमें ऑफर्स भी हैं, इसकी वजह से ये और भी सस्ता हो जाता है। अगर ई कॉमर्स की वेबसाइट फ्लिपकार्ट की बात करें तो ये बहुत सारे ऐसे जो डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड हैं जैसे कि State Bank of India, ICICI bank, इस पर iPhone 7 आप खरीदते हैं दोस्तों 25,000 या इससे कम में भी आपको मिल सकता है। लेकिन दोस्तों सबसे बड़ा जो क्वेश्चन है वो ये है कि ये जो 3 साल पहले लॉन्च हुआ था तो ऐसे में क्या आपके लिए अच्छा होगा कि आप इसको खरीदें या ना खरीदें। दोस्तों एप्पल iPhone 7 सीरीज़ की जो कंपनी में जो इसने सितंबर 16 में जो लॉन्च किया था उस स्मार्टफोन में एप्पल A10 fusion chipset दिया गया था। इसके अलावा इस वेरिएंट की मेमोरी 32 GB है, लेकिन दोस्तों इसमें मेमोरी कार्ड आप अलग से नहीं लगा सकते, यानी इसका एक्सपेंड आप नहीं कर सकते। साथ ही साथ iPhone 7 में iOS 13 का अपडेट भी आ चुका है। तो आइए जानते हैं सबसे पहले कि आप क्यों खरीदें, यानी इसके प्लस पॉइंट्स क्या हैं इसको खरीदने के लिए, फिर उसके बाद हम जानेंगे क्यों ना खरीदें, यानी इसके माइनस पॉइंट्स क्या हैं। तो दोस्तों सबसे पहला पॉइंट है जो इसको खरीदने के लिए आपको खरीदना चाहिए वो ये है दोस्तों कि सबसे पहली चीज़ है जो कि सस्ता है। जी हाँ, आईफोन एप्पल यानी कोई भी एप्पल का फ़ोन है सस्ता मिले तो दोस्तों एक स्टेटस सिंबल होता है, तो 25,000 रुपये में मिल रहा है तो कई लोग इसको खरीदना पसंद करेंगे।
दोस्तों अगर आप एंड्रॉयड यूज़र हैं और आपका बजट कम है लेकिन आपको iOS use करना है यानी एप्पल का फ़ोन यूज करना है तो आपको iPhone 7 से आप शुरुआत कर सकते हैं। दोस्तों यदि आप प्राइवेसी पसंद करते हैं और डेटा बचाना चाहते हैं और बेवजह डेटा लीक, स्कैंडल और ये सारी चीज़ों से बचना चाहते हैं दोस्तों, तो आपको iPhone 7 खरीदना चाहिए, क्योंकि एंड्रॉयड की अगर कंपैरिजन करें एप्पल से तो एप्पल के जो iOS OS operating system है वो काफ़ी सिक्योर होता है, काफ़ी प्राइवेट होता है और ये इन्फॉर्मेशन किसी और को नहीं जाती है दोस्तों, ऐसा माना जाता है। दोस्तों ये काफ़ी ईजी टू यूज फ़ोन है, सिंपल और स्टेबल परफॉर्मेंस वाला स्मार्टफोन है और आपका बजट भी अगर कम है तो आप इसके बारे में सोच सकते हैं। दोस्तों वीडियो रिकॉर्ड अगर ज़्यादा करते हैं या फिर कंटेंट क्रिएशन यानी कि जैसे वीडियो बनाते हैं या फोटोग्राफी या वीडियोग्राफी का शौक है दोस्तों, तो आप इस स्मार्टफोन को लेकर आप एप्पल में आप जा सकते हैं, शुरुआत कर सकते हैं, क्योंकि इस फ़ोन से आपको वीडियोग्राफी बहुत अच्छी मिलती है, फोटोग्राफी भी काफ़ी अच्छी मिलती है। दोस्तों साथ ही साथ एप्पल का सपोर्ट भारत सहित दुनिया में यानी हमारे देश में तो है ही, इसके अलावा पूरे वर्ल्ड में इसका सपोर्ट का जो सिस्टम है दोस्तों वो काफ़ी अच्छा है। इसलिए बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कंपनी की सर्विस की वजह से एप्पल के प्रोडक्ट्स खरीदते हैं। तो ये दोस्तों ये वजहें रहीं एप्पल के iPhone 7 जो इस समय सस्ता मिल रहा है उसको खरीदने की। आइए दोस्तों अब जानते हैं कि इसको क्यों नहीं खरीदना चाहिए। दोस्तों यदि आपको बेहतरीन डिस्प्ले चाहिए, इस समय दोस्तों डिस्प्ले बहुत सारे फ़ोन हैं जिनका डिस्प्ले बहुत ही अच्छा आ चुका है, तो दोस्तों ये स्मार्टफोन आपके लिए नहीं है, क्योंकि इसमें दोस्तों OLED display नहीं है, बल्कि इसमें LCD panel का यूज किया गया है और इस सेगमेंट में आपको OLED panel वाले स्मार्टफोन्स में मिल जाएंगे, यानी कि डिस्प्ले में ये कमज़ोर है। दोस्तों अच्छी फोटोग्राफी अगर आपको करनी है तो ये स्मार्टफोन आपको नहीं खरीदना चाहिए, क्योंकि इसमें सिंगल रियर कैमरा है जो कि डिसेंट फोटो क्लिक करता है, लेकिन इस सेगमेंट में दर्जनों ऐसे स्मार्टफोन्स आपको मिल जाएंगे जिससे आप फोटोग्राफी बढ़िया कर सकते हैं। दोस्तों अभी हमने इसके प्लस पॉइंट के बारे में आपको बताया था कि इससे आप वीडियोग्राफी तो अच्छी कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों फोटोग्राफी के लिए बहुत अच्छा फ़ोन नहीं है ये। दोस्तों परफॉर्मेंस बेस अगर स्मार्टफोन या गेमिंग के लिए अगर आपको फ़ोन चाहिए तो भी iPhone 7 आपके लिए नहीं है, क्योंकि इसमें बहुत सारे ऐसे फीचर्स नहीं हैं जो कि आपको इस समय गेमिंग के लिए ज़रूरत होगी। दोस्तों साथ ही साथ अगर आपको बहुत अच्छी सेल्फी वाला कैमरा चाहिए या अलग बहुत बढ़िया से डिजाइन या बढ़िया सा डिस्प्ले, बड़ा डिस्प्ले इस तरह का चाहिए तो भी ये फ़ोन आपके लिए नहीं। दोस्तों फास्ट चार्जिंग, लंबी battery life, dual SIM, extra memory लगाने की ज़रूरत अगर आपको पड़ती है तो भी ये स्मार्टफोन आपके काम का नहीं है। साथ ही साथ दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ मैं लास्ट बताऊंगा आपको, वो ये है दोस्तों कि व्हाट्सएप का आपका अपग्रेड वर्जन आने वाला है जल्दी ही जनवरी में। दोस्तों उसके बाद ये iPhone 7 जो है उसको सपोर्ट नहीं करेगा, यानी आप व्हाट्सएप को इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे। तो दोस्तों इसलिए iPhone 7 को रिकमेंड नहीं करता हूं मैं खरीदने के लिए आपको। तो दोस्तों आपको अगर फ़ोन चाहिए इस समय कोई आईफोन या एप्पल का, तो इससे ये आईफोन 8 या 9 खरीदिए या कोई और एंड्रॉयड का फ़ोन खरीद लीजिए, क्योंकि आपको बहुत सारी परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है यदि आप इसको खरीदते हैं अभी। तो दोस्तों बस इतना ही, मुझे उम्मीद है जानकारी आपको काफ़ी अच्छी लगी होगी और आपके काम की रही होगी। अगले एपिसोड में फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। दोस्तों बस इतना ही, धन्यवाद।